अध्यक्ष महोदय, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो मुझे मांग संख्या 30 जनजाति क्षेत्रीय विकास, मांग संख्या 33 सामाजिक सुरक्षा और कल्याण की मांगों पर चर्चा के लिए मौका दिया। आज शुरू से इन विभाग में एस सी एस टी के उत्थान के लिए प्रावधान था। आज की तारीख में इसमें पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग, शहीदों के आश्रित, विकलांग, वृद्ध सभी का प्रावधान डाला गया है। देश आज़ाद होने से पहले विशेष करके एस सी एस टी की लोगों की ग्रामीण क्षेत्र में जो उनकी हालत थी वो नारकीय थी। वो दूसरे इंसान जो जीते थे उनके सापेक्ष में वो अपने आप को इंसान ही मान नहीं पा रहे थे, एकदम अलग थलग थे। आज भलाइयाँ कोई भी ले, लेकिन उस वक्त संघर्ष करके कई वर्षों तक देश को आज़ाद कराया और आज़ाद करने के बाद में बाबा साहब भीमराव जी अंबेडकर जी ने उनकी अध्यक्षता में और भी मेंबर और संविधान बनाया, जिसके अंदर विशेष करके पिछड़े हुए लोगों को आगे बढ़ाने के लिए प्रावधान डाले गए। और वो शुरुआती जब एकदम नारकीय जीवन जी रहे थे, वहाँ से आगे लाने के लिए जिन्होंने भी प्रयास किया, जो 1950 या इक्यावन में शुरू हुआ, वो सबसे बड़ा काम था। आदमी कोई रोटी खा के दपा हुआ होता है, उसको एक रोटी खिला दे वो कोई बड़ी बात नहीं होती है, लेकिन जो सदियों से, पीढ़ियों से भूखा था, त्रस्त था, अपमानित था, उस जगह के उठा के मेन धारा में जो लाना शुरू किया, उसके बाद में सरकारें अलग-अलग बनती रही, सभी ने अपना अपना प्रयास किया। आज इस पे लंबा डिस्कशन हो चुका है। मैं इस मौके पे यही कहना चाहूँगा कि जिस ढंग से अन्य समाज देश आज़ादी से लेके आज तक बढ़े हैं, कई समाज ऐसे थे जो आज़ादी से पहले काफ़ी पिछड़े हुए थे, एस सी एस टी के अलावा भी, लेकिन आज जहां खड़े हैं वहां अधिकतर लोग एस सी एस टी के आज भी दुनियादारी से बहुत पीछे हैं। देश आज़ाद हुआ, 31-32 करोड़ आबादी थी, आज सवा अरब आबादी है, लेकिन कम से कम आज भी 35 करोड़ लोग देश में ऐसे हैं। कई लोग अपन मीनू तय करते हैं, सुबह क्या बनाना, शाम का क्या, नाश्ते में क्या, दोपहरी में क्या, लेकिन 35 करोड़ लोग ऐसे हैं वो कैसे रोटी खा के जीवित रहना है यही काम कर पाते हैं। आज अपना ऐसे सक्षम लोग हैं कि वो पता नहीं साल में एक ड्रेस को दोबारा पहनते हैं या नहीं पहनते हैं। और 35 करोड़ लोग ऐसे हैं जैसे अंग ढकने के भी कपड़े एक साथ वो शायद नए दो बार ही लेते हैं, एक बार तो जब डेथ होती है तब उसके ऊपर डालने के लिए, एक बार जन्मता है नामकरण होता है तब, और एक शादी में, उसके अलावा शायद उनको नसीब नहीं होता है।
दो मिनट में कंक्लूड करें।
तो उसमें अधिकतर लोग एससी, एसटी या अल्पसंख्यक है। मैं इस मौके पे कहना चाहूँगा, अलग-अलग सरकारों ने एससी, एसटी और अन्य वर्ग जो इससे जुड़े हैं, पिछड़ा वर्ग या जो इनकी स्थिति कमजोर थी, उनके उत्थान के लिए जो योजनाएं बनी, कई योजनाएं ऐसी है 2012 में बनी और कोई अमाउंट तय हो गया, वो 2020 में वही है, जबकि महंगाई बहुत बढ़ गई। तो एक अपन सबको मिलके कोई भी योजना जिसके अंदर जो प्रावधान डालते हैं उस वक्त स्थितियां देख के डालते होंगे, फिर वो महंगाई को देखते हुए हर वर्ष उसमें इंक्रीमेंट होना चाहिए। जैसे पढ़ने, पढ़ने वाले बच्चों को 50 और 60 रुपए भी मिलते थे स्कॉलरशिप। मैंने सीएम साहब से निवेदन किया और लोगों ने किया होगा, तो 50-60 से सीधी 500-600 पे आया। इसका मतलब बीच में गैप रहा। तो इसमें एक, इसमें एक सिस्टम होना चाहिए कि जो स्कीम्स हो जिसमें जो अमाउंट हो वो निरंतर ईयरली बढ़ता रहे। जितनी भी स्कीम है उसकी सिंप्लिसिटी होनी चाहिए। कई गांव के अंदर पात्र लोगों को पता ही नहीं है हमारे उद्धार के लिए स्कीम क्या है। इसके लिए जो राजकीय नौकर है, ग्राम सेवक है, दूसरे जो संबंधित है, उनको सैलरी देने से या एसीआर जब भरी जाती है उनसे सर्टिफिकेट लिया जावे कि मेरे खातिर कार्य क्षेत्र में एससी, एसटी, ओबीसी, विधवा, आ, कोई शहीद की आश्रित कोई भी पात्र व्यक्ति, चाहे औरत हो या महिला हो या अनाथ बच्चा हो, कोई भी जो वांछित लाभ है उसे मिलने से वंचित नहीं है।
कंक्लूड करें माननीय सदस्य। समाप्त करें।
ये चीज होनी चाहिए, नहीं तो स्कीमें तो बन जाती है।
श्री कालू राम।